Hello and welcome to NK DIGITAL POINT. So guys, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं नईम खान, आप देख रहे हैं आपका अपने YouTube channel NK DIGITAL POINT। Guys, मेरे पास कुछ दिनों से काफ़ी कमेंट्स ऐसे आ रहे हैं जिससे मुझसे बोल रहे कि भाई हमें मोबिक्विक जिप लोन लिमिट मिली हुई है, हम उसको निकालना चाहते हैं अपने बैंक अकाउंट के अंदर। भाई हमें बता दीजिए हम कैसे अपने बैंक अकाउंट के अंदर मोबिक्विक जिप लोन लिमिट को निकाल सकते हैं। गाइस, अगर आपको मोबिक्विक जिप के बारे में नहीं पता तो मैं आपको बता दूं, मोबिक्विक अपने कस्टमर को देता है एक क्रेडिट लाइन साठ हज़ार रुपये तक की, जिसको आप यूज़ कर सकते हैं ज़ीरो परसेंट इंटरेस्ट पर। आप शॉपिंग कर सकते हैं, आप रिचार्ज करने के लिए यूज़ कर सकते हैं, आप इन पैसों को अपने बैंक अकाउंट के अंदर भी निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं आज मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो के अंदर। यानी गाइस, कैसे आप अपनी मोबिक्विक जिप लोन लिमिट को यूज़ कर सकते हैं ये आज आपको बताने वाला हूँ लाइव प्रूफ के साथ में। साथ ही आपको इन पैसों को अपने बैंक अकाउंट के अंदर निकाल कर दिखाऊंगा। वीडियो में बने रहना। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करना गाइस, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें और बेल आइकन दबा देना ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिल जाए। उसके बाद गाइस आपको प्ले स्टोर ओपन करना है। वहां पर जाने के बाद एक बार ये देखना आपकी मोबिक्विक ऐप अपडेट तो नहीं मांग रही है। अगर अपडेट मांग रही है तो उसको एक बार अपडेट कर लें। अगर मैं आपको बताऊं मोबिक्विक के बारे में थोड़ा सा, तो गाइस देखिए आपको मोबिक्विक देता है एक जिप लोन जिसमें आपको साठ हज़ार रुपये तक की लिमिट देता है, यानी क्रेडिट लाइन देता है, जो होती है zero percent interest per annum पर। देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आप इनके जो पार्टनर स्टोर है वहां पर यूज़ कर सकते हैं इस लिमिट को। यानी अगर आप शॉपिंग करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल अगर आप जो है जियो मार्ट पे शॉपिंग करना चाहते हैं, या फिर आप फूड ऑर्डर करना चाहते हैं स्विगी पे, या फिर आप जो है एम आई डॉट कॉम पे शॉपिंग करना चाहते हैं, तो आप मोबिक्विक जिप लिमिट को यूज़ कर सकते हैं वहाँ पर और बाद में पैसे वापस कर सकते हैं। मोबिक्विक जिप लोन लिमिट अगर आपको मिली है तो ये केवल आप पंद्रह दिन के लिए यूज़ करेंगे। पंद्रह दिन में आपका बिल जनरेट होगा और उसके बाद आपको पैसे वापस करने होंगे तीन से चार दिन के अंदर अंदर। उसके बाद फिर से आप इसको यूज़ कर पाएंगे। तो देखिए मुझे यहाँ पर मोबिक्विक जिप लोन लिमिट मिली हुई है और अगर आप देखेंगे यहाँ पर जैसे मैंने मोबिक्विक ओपन किया, मेरा बिल जनरेट हो चुका है। पंद्रह तारीख को मेरा बिल जनरेट हुआ, बीस तारीख तक का मेरे पास टाइम है। तो ये बोले कि भाई बारह सौ तैंतीस रुपये के पहले आप रिपेमेंट कर दीजिए, उसके बाद आप मोबिक्विक जिप लोन लिमिट को यूज़ कीजिएगा। अगर मैं इसको नहीं करता हूँ पे बीस तारीख तक और उसके बाद करता हूँ पे, तो भाई साहब छः सौ सत्ताईस रुपये यहाँ पर प्रोसेसिंग फी, छः सौ सत्ताईस रुपये की पेनल्टी लग जाएगी। यानी गाइज आपको एक बात का ध्यान रखना है, अगर आपको मोबिक्विक या फिर पेटीएम के अंदर लिमिट मिली हुई है तो उसका लेट पेमेंट आपको नहीं करना है, वरना गाइज आपकी पेनल्टी ज़्यादा लगेगी आपको। तो मैं क्या करता हूँ, पे बिल पे क्लिक करता हूँ। आपको साथ ही इस वीडियो के अंदर ये भी दिखाता हूँ कैसे आप पेमेंट कर सकते हैं। तो मैंने पे पर क्लिक किया, पे पर क्लिक किया, यहाँ पर अपना पिन कोड डाला। उसके बाद गाइज हमारे सामने ऑप्शन है कैसे आप पैसे देना चाहते हैं। यहाँ पर कन्वीनियंस फीस लगेगी बारह रुपये बत्तीस पैसे, बाकी जीरो परसेंट इंटरेस्ट है, कोई एक्स्ट्रा ब्याज नहीं लगता है। आप यहाँ पर क्रेडिट कार्ड से पैसे पे, पे पेमेंट कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर अदर ऑप्शन चूज करूंगा और वह है यूपीआई का। मैं यहाँ पर डालूंगा अपनी यूपीआई आईडी। फोन पे के अंदर नोटिफिकेशन आ चुका है मेरे पास कि भाई आप इसका पेमेंट कर दीजिए। तो मैं यहाँ पर करता हूँ पेमेंट, ठीक है, और पे नाउ पे क्लिक किया, उसके बाद जो है मैंने यहाँ पर सबमिट कर दिया। सबमिट करने के बाद गाइस देख सकते हैं प्रोसेसिंग फी जो हमारा पेमेंट है सक्सेसफुल हो चुका है बारह सौ बत्तीस रुपये पाँच पैसे का, ठीक है। और अभी हम चलते हैं वापस अपने मोबीक्विक के अंदर। इस तरीके से तो आप पेमेंट कर पाएंगे अपने जिप जो लिमिट आपको मिली है उसका। उसके बाद गाइस देख सकते हैं यहाँ पर पेमेंट हमारा सक्सेसफुली हो चुका है। तो गाइस देखिए मेरी जो लिमिट है यहाँ पर वो है टोटल पंद्रह हज़ार रुपये की। अभी आप देख सकते हैं स्क्रीन पर मेरी टोटल लिमिट है पंद्रह हज़ार रुपये की। इन पंद्रह हज़ार रुपये को मैं निकाल सकता हूँ अपने बैंक अकाउंट के अंदर। लेकिन पहले आपको बता दूँ आप इसको कहाँ कहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। अगर मैं आपको मैनेज पर क्लिक करके दिखाऊं तो यहाँ पर देखिए गाइज ये पूरी डिटेल आ चुकी है। हम जितना भी स्पेंड करेंगे एक महीने में वो सारा यहाँ पर दिखाई देगा यूज में, और जितना स्पेंड नहीं करेंगे, अगर स्पेंड नहीं करेंगे तो पूरा यहाँ पर दिखाएगा। Spend now pay later in one click, यानी एक क्लिक में आप पेमेंट कर पाएंगे। एक बात का ध्यान रखना, अगर आपको जिप लोन लिमिट मिली है तो आपने इसको ऑन रखना है। अगर आपने इसको ऑफ कर दिया तो फिर आपकी ट्रांजैक्शन इससे नहीं होगी। अगर आप मोबिक्विक से करना चाहते हैं कहीं पे, इसको आपको ऑन ही करना है। और अपना क्रेडिट स्कोर भी आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। और आप यहाँ आप यहाँ पर एक काम और कर सकते हैं, वो है pay one bill for all bills, यानी अगर आपके इलेक्ट्रिसिटी बिल है, आपके लैंडलाइन बिल है, तो यहाँ पर आप सेटअप कर सकते हैं, उनको ऑटो पे पे लगा सकते हैं, ताकि आपकी जब भी बिल आए या तो इलेक्ट्रिसिटी का जो भी हो वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर पे हो जाएगा, ठीक है। और आप अपनी जिप लोन लिमिट को अपने फेवरेट ब्रांड में यूज़ कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे हैं। आप जो है नियरेस्ट अपने शॉप स्टोर पे जाकर भी जाके वहाँ पे भी मोबीक्विक को यूज़ कर सकते हैं, ट्रांजेक्शन आपके नीचे दिखाई देगी। अब बात ये आती है कि कैसे आप इसको यूज़ कर पाएंगे। अगर आप पैसे निकालना चाहते हैं बैंक अकाउंट के अंदर तो आप कैसे निकाल सकते हैं। तो गाइस अब बात ये आती है कि कैसे आप अपनी जिप लोन लिमिट को निकाल सकते हैं अपने बैंक अकाउंट के अंदर। पहले क्या होता था, जो मेरे बहुत ऐसे सब्सक्राइबर है, मैंने भी बताया था पहले कि भाई आप जो है अपना एक मोबीक्विक बिजनेस अकाउंट बना लो, उसका क्यूआर कोड स्कैन करो और यहाँ से पैसे निकाल लो। लेकिन अभी ऐसा नहीं हो रहा है, क्योंकि देखिए मेरे पास एक बिजनेस अकाउंट है और मैंने उसको स्कैन किया। स्कैन करने के बाद मैंने यहाँ पर पेमेंट डाला और मैंने किया कन्फर्म, यानी पे पे क्लिक किया, पिन कोड डाला और यहाँ पर क्या बोलेगा कि भाई देखिए मर्चेंट अकाउंट में अब आप जो है मोबीक्विक जिप लोन को यूज नहीं कर सकते। साफ साफ रखा है Zip is not supported on this merchant, यानी जो ये मर्चेंट है जिसका ये क्यूआर कोड है इसको हम सपोर्ट नहीं करते हैं। तो ऐसे तो आप पैसे नहीं निकाल सकते। उसके लिए तो एक मोबीक्विक का जीएसटी वाला अकाउंट होना चाहिए, यानी जिसके पास मोबीक्विक का एक कंप्लीट मर्चेंट अकाउंट है जिसके अंदर जीएसटी वीएसटी सब कुछ लगी हुई है, उसके अंदर आप पैसे निकाल सकते हैं। तो ये नहीं होगा। उससे अच्छा तरीका है आप क्या करें, आप जाए पे रेंट में। जब आप पे रेंट में जाएंगे, यहाँ पर जाने के बाद आपको ऐड न्यू प्रॉपर्टी पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको डालना है या तो अकाउंट नंबर या फिर यूपीआई आईडी। मैं बोलूँगा आप यूपीआई आईडी यहाँ पर डालें, जो कि बिल्कुल आसान है। यहाँ पर अपनी यूपीआई आईडी डालना और कंटिन्यू करना। तो देखिए मेरे पास ऑलरेडी यहाँ पर एक यूपीआई आईडी डली हुई है, मैंने उसको डाल दिया। अब यहाँ पर क्या बोलेगा भाई, enjoy interest free period of to fifty days. ये पचास दिन है क्रेडिट कार्ड के लिए। अगर आप रेंट पेमेंट करेंगे क्रेडिट कार्ड से तो पचास दिन का टाइम मिलेगा, रिवॉर्ड्स मिलेंगे। इसके अलावा अपने जो क्रेडिट स्कोर है उसको बढ़ा सकते हैं आप, और अनलिमिटेड सुपर कैश आपको मिलेगा। तो यहाँ पर क्या लिख रखा है, कंटिन्यू विद जिप या फिर कार्ड, यानी गाइज रेंट पेमेंट के जरिए आप अपनी जिप को भी यूज कर पाएंगे। तो मैं डालता हूँ यहाँ पर दस हज़ार रुपये, ठीक है। और दस हज़ार डालने के बाद में देखिए यहाँ पर अब आपको कुछ फीस देनी होगी। अगर आप पैसे निकालेंगे mobikwik जिप से रेंट पेमेंट के जरिए तो यहाँ पर आपको अभी प्रोसेसिंग फीस देनी होगी, वो है दो सौ छत्तीस रुपये, दस हज़ार रुपये पर, यानी पूरे पंद्रह ही डाल देता हूँ एक साथ। मैंने किया क्लिक, क्लिक करने के बाद मैंने किया कंटिन्यू, कंटिन्यू करने के बाद मैंने डाला यहाँ पर पिन, और उसके बाद गाइस देखते हैं, जी नहीं, क्योंकि अब मैंने जो पंद्रह हज़ार रुपये डाल दिए ना वो अकाउंट के अंदर नहीं जाएंगे, क्योंकि देखिए पंद्रह हज़ार तीन सौ चौवन रुपये कटेंगे यहाँ से और मेरे अकाउंट के अंदर है पंद्रह हज़ार रुपये। तो क्या करते हैं भाई, इसको फिर से मॉडिफाई करते हैं। हम डालते हैं यहाँ पर चौदह हज़ार रुपये, चौदह हज़ार डालने के बाद तीन सौ तीस रुपये हमारे एक्स्ट्रा लगेंगे यहाँ पर। हमें क्या कंटिन्यू, अब हमारा पेमेंट जो है हो जाएगा पे लेटर से। तो गाइज आपको यहाँ पर कूपन नहीं लगाना है। अगर कूपन लगाएंगे तो भैया पे लेटर का ऑप्शन नहीं आएगा। अगर जिप के लिए ही कोई कूपन है तो यूज करें, वरना नहीं करें। देखिए मैंने आपको एक साथ तीन चीज बता दी। सबसे पहले तो ये कूपन लगाने के बाद में आपका पेमेंट नहीं होगा, और जो मैंने अभी स्टार्टिंग में बता दिया कि भाई दस हज़ार रुपये से नीचे होगा ऊपर नहीं होगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। आप कितने पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं, जितने ये आपकी टोटल लिमिट हो वो सारे कर सकते हैं। लेकिन एक बात का ध्यान रखना, आपकी टोटल लिमिट उतनी होनी चाहिए जितनी यहाँ पर प्रोसेसिंग फीस लगाने के बाद में हो रही है। जैसे कि चौदह हज़ार ट्रांसफर कर रहा हूँ, चौदह हज़ार तीन सौ तीस हमारे जिप से कटेंगे, तो हमारे टोटल लिमिट है पंद्रह हज़ार रुपये, यानी पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर हमारे टोटल पैसे यहाँ पर हो गए। तो फिलहाल क्या करना है, पे पर क्लिक करना है, और जैसे हम पे पर क्लिक करेंगे देखिए हमारा जो पेमेंट है रेंट पेमेंट ये, ये प्रोग्रेस में है, सक्सेसफुली गाइज हो चुका है। कॉन्ग्रेचुलेशन, आपका फंड ट्रांसफर हो चुका है सक्सेसफुली। हमारे यूपीआई आईडी हमने डाली थी फोन पे की, और फोन पे के अंदर हमारे पैसे यहाँ पर ये पहुंच गए होंगे। तो पेमेंट हमारा सक्सेसफुली हो चुका है गाइज। अब क्या करते हैं, वापस जाते हैं और एक बार जाकर देखते हैं अपने फ़ोन पे के अंदर कि हमारे फ़ोन पे के अंदर ये पैसे आए हैं या नहीं है, क्योंकि मैंने यहाँ पर फ़ोन पे की आईडी शायद डाल रखी है। तो मैं क्या करता हूँ भाई, अपनी हिस्ट्री में जाता हूँ और हिस्ट्री में जाने के बाद देख सकते हैं ये जो चौदह हज़ार रुपये क्रेडिट हो चुके हैं हमारे अकाउंट के अंदर। तो हमने पैसे निकाल लिए हैं अपने mobikwik जिप से अपने बैंक अकाउंट के अंदर। गाइस यहाँ पर क्या है कि आप mobikwik जिप से पैसे तो निकाल सकते हैं अपने बैंक अकाउंट के अंदर, लेकिन आपको थोड़ी सी यहाँ पर एक्स्ट्रा फीस देनी होगी। अभी जो है आप नॉर्मल जो इंडिविजुअल अकाउंट होते हैं बिजनेस के, उनमें नहीं पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं। अगर किसी का बिजनेस अकाउंट अच्छा है, मर्चेंट है, उसके बाद जीएसटी वीएसटी सब कुछ है, तो आप उसके अंदर ट्रांसफर कर सकते हैं, शायद, कंफर्म नहीं कह रहा मैं। लेकिन रेंट पेमेंट के जरिए आप हंड्रेड परसेंट यूज कर पाएंगे अपनी जिप लोन लिमिट को। इस तरीके से गाइज अपनी जिप लोन लिमिट को अपने बैंक अकाउंट के अंदर निकाल सकते हैं, जैसे मैंने आपको बताया लाइव प्रूफ के साथ में। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भूले। चैनल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। आज के लिए इतना ही गाइज।